नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, मैं हूं नाज़मीन खान आपके साथ। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी ने अपने 16 प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी, जिसमें मैनपुरी से फिर से dimple yadav को उतारा गया, क्योंकि मैनपुरी सीट एक ऐसी सीट है जो समाजवादी पार्टी के कब्जे में मानी जाती है, या यह कहें कि यहाँ पर मैनपुरी सीट हमेशा से समाजवादी पार्टी जीतती हुई नजर आई है। ऐसे में dimple yadav को फिर से यहाँ पर उतारा जाता है, धर्मेंद्र यादव को यहाँ पर बदायूं से उतारा जाता है, कई और प्रत्याशियों को यहाँ पर उतारा जाता है, लेकिन शिवपाल यादव को अभी तक लिस्ट में शामिल नहीं किया जाता है। जिसके बाद ये देखा जा रहा है कि क्या शिवपाल यादव भी यहाँ पर बगावत कर सकते हैं। क्या शिवपाल यादव जिस तरीके से akhilesh yadav के साथ दोबारा मिल जाते हैं, यहाँ पर एक तरीके से जोड़ी देखी जाती है और इस जोड़ी को जहां कायम रखने की बात akhilesh yadav करते हुए नजर आते हैं, तो वहीं क्या शिवपाल यादव कोई बड़ा खेल कर सकते हैं? क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अगर akhilesh yadav ने टिकट नहीं दिया तो वो योगी आदित्यनाथ से भी मुलाकात कर सकते हैं। लेकिन इसके बीच में akhilesh yadav ये कहते हुए भी नजर आते हैं कि सबको मौका मिलेगा, सबको उतारा जाएगा, कोई भी नहीं छूटेगा। तो ऐसे में क्या शिवपाल यादव आजमगढ़ सीट से चुनाव लड़ सकते हैं या फिर यहाँ पर कोई और सीट उन्हें दी जा सकती है, इसके भी कयास लगाए जा रहे हैं। इन कयासों के बाजार में ये भी देखा जा रहा है कि जहां समाजवादी पार्टी अपने ही प्रत्याशियों को उतार रही है, वहीं कांग्रेस पार्टी को कितनी सीटें वो देती हुई नजर आएंगी, क्या कांग्रेस पार्टी के साथ गठजोड़ में आएंगी, तो इसको लेकर भी यहाँ पर dimple yadav एक बड़ा बयान देती हुई नजर आती है। dimple yadav का ये कहना होता है कि जो राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही है, इस यात्रा से पहले अगर यहाँ पर सीटों का बंटवारा हो जाए, उत्तर प्रदेश में कौन किस सीट से किस प्रत्याशी को उतार रहा है ये तय हो जाए, तो भारतीय जनता पार्टी को हराना काफी आसान हो जाएगा। ये बातें dimple yadav के जरिए तो कही गई हैं। इंडिया अलायंस को कहीं ना कहीं सलाह यहाँ पर dimple yadav देती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन akhilesh yadav की बात करें तो वो सीटों को लेकर कोई चर्चा करते हुए नजर नहीं आते। जब 16 प्रत्याशियों की लिस्ट जारी की गई तब कांग्रेस पार्टी से पूछा नहीं गया। इसी बात को लेकर उत्तर प्रदेश कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष की बात करें अजय रॉय की, वो भी akhilesh yadav के खिलाफ बोलते हुए नजर आए और उनका सीधे तौर पर यह कहना था कि akhilesh yadav इंडिया गठबंधन में एक बड़ी फूट डाल सकते हैं सीटों को लेकर। अब यही देखना होगा कि dimple yadav का ये कहना कि जल्दी से सीट बंटवारा कर लीजिए, जल्दी से प्रत्याशी उतार दीजिए, वहीं akhilesh yadav का सिर्फ अपने ही प्रत्याशियों को उतारना, क्या यहाँ पर कोई बड़ी भूल akhilesh yadav करते हुए नजर आ रहे हैं? क्या akhilesh yadav की वजह से जहां अभी तक नीतीश कुमार, ममता बनर्जी अपने तीखे तेवर दिखाते हुए नजर आ रहे थे, क्या अब akhilesh yadav की भी बारी देखी जाएगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।